Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट एक बात, एक नोटिस डिस्कस करेंगे। तो आप में से जिन्होंने भी 2020 वाला जो नेट है जे आर एफ क्वालिफाई किया है, उनके लिए गुड न्यूज़ है। बेसिकली वो ये है कि जो आपके ई सर्टिफिकेट्स है वो आ चुके हैं, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्टली मिल जाएगी। फिलहाल हम इस वीडियो में भी देखेंगे कि आप कैसे अपने जो ई सर्टिफिकेट्स हैं उनको डाउनलोड कर सकते हैं, करेक्ट। तो देखिए ये है एन टी ए का होम पेज, आपको इस पर आना है। वेबसाइट की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप डायरेक्टली उस पर विजिट कर सकते हैं, या फिर अगर आप टाइप करना चाहें तो अपने ब्राउज़र में टाइप कीजिए N T A dot A C dot in. उसके बाद आपके सामने ये पेज ओपन होगा। देन आप थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो आपको फ्लैश न्यूज़ में ही दिख जाएगा ई सर्टिफिकेट। बट ये देखिए ग्रीन कलर के कुछ टैब्स आपको दिख रहे हैं, इसमें ही सेकंड नंबर पे है e certificate U G C NET, इसी पे आपको क्लिक करना है अपने CERTIFICATE के लिए। देखिए आपने क्लिक किया, अभी हमने क्लिक किया तो उसके बाद ये लॉगिन वाला एक पेज ओपन होगा, ठीक है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है कैंडिडेट लॉगिन एरिया, जिसमें आपको इंस्टीट्यूशन सेलेक्ट करना है और ये जो कैप्चा कोड है बेसिकली ये जो कोड है वो आपको एंटर करना है। तो देखिए इंस्टीट्यूशन में सेलेक्ट कर लीजिए U G C NET, then यहाँ पे आप कैप्चा कोड जो भी है वो आप टाइप कर सकते हैं। Wait, so it is eight three three zero zero six, correct. जब आप इसे टाइप करेंगे उसके बाद आपको प्रोसीड करना है। प्रोसीड जब आप करेंगे तो आपके सामने ओपन होगा पेज, जिसमें कि आपको जो बाकी डिटेल्स हैं जैसे कि आपका एप्लीकेशन नंबर या रोल नंबर, देन आपका डेट ऑफ बर्थ, ये सारी चीज़ें आपको एंटर करनी होंगी, ठीक है। तो इसे ओपन होने देते हैं, उसके बाद कंटिन्यू करते हैं। यस, ये देखिए ये ओपन होगा कैंडिडेट लॉगिन का पेज, यहाँ पे आपको दिख ही रहा है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, डायरेक्ट लिंक। यहाँ पे आपको सबसे पहले एंटर करना है, ये देखिए रोल नंबर, एप्लीकेशन नंबर। यहाँ पे आपको अपना चाहे आप रोल नंबर एंटर करें या एप्लीकेशन नंबर एंटर करें, आपकी चॉइस है। देन आपको नीचे डेट ऑफ बर्थ अपना एंटर करना है। सबसे पहले यहाँ पे आपकी डेट आप ड्रॉप डाउन से सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए क्लिक करेंगे, ऑप्शंस आएंगे, यू कैन सेलेक्ट इट. आपको सिमिलरली मंथ एंटर करना है, वैसे ही जैसे कि यहाँ पे आप मंथ कर लीजिए, उसके बाद यहाँ पे ईयर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। देन सिमिलरली आप सेलेक्ट कर लीजिए जो भी है। उसके बाद एग्जाम सेशन यहाँ पे ऑलरेडी वैसे है ही मेंशन, आप फिर भी चाहें तो जून 2020 सेलेक्ट कर सकते हैं। Then you have to enter the captcha code which is you know यहाँ पे तो जो भी है आपका जो है वो आपको एंटर करना होगा। यहाँ पे है one nine one three six one, ठीक है। तो बाकी इन्फॉर्मेशन भी आप ऐसे ही एंटर करेंगे, उसके बाद आपके सामने पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। डालती हूँ मैं, ओपन करती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए प्रोसीड करना है तो प्रोसीड करते हैं, इसके बाद ओपन करते हैं जी। तो देखिए ये है CERTIFICATE के को ओपन करने के लिए एक और पेज है, आपको इसी पे जाकर ई CERTIFICATE डाउनलोड करना है, ठीक है। Wait let I am showing you. तो यस, यहाँ पे आपको आपकी सारी जो भी प्रोफाइल है वो दिख जाएगी। आपका नाम होगा, father's name, date of birth, gender, category और पीडब्ल्यूडी अगर आप हैं तो वो। होम का ऑप्शन है, लॉगआउट का ऑप्शन है। यहाँ पे ये जो नीचे टैब दिख रहा है, अभी इसे दिखाती हूँ मैं स्क्रॉल करके, तो ये बेसिकली है डाउनलोड करने का। आपको यहीं पे क्लिक करना है तो आपका जो फाइल है आपकी बेसिकली ई CERTIFICATE वो डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। सो यस, यहाँ पे आपको अब क्लियरली दिख रहा होगा, ये है डाउनलोड का टैब, आपको इस पर क्लिक करना है तो आप डाउनलोड कर सकते हैं।
तो उसके बाद आपको ओपन कैसे करना है, क्योंकि वो पासवर्ड प्रोटेक्टेड होता है, ठीक है। तो इसकी इन्फॉर्मेशन आपको डाउनलोड जब आप करेंगे तो मिलेगी। तो डाउनलोड वाला टैब जो ओपन करते हैं उसके बाद उसे देखते हैं। तो जब आप उस डाउनलोड वाले जो टैब था रेड वाला उसे क्लिक करेंगे तो ये एक सेक्शन आपके सामने ओपन होगा जिसमें आपको कंग्रेचुलेशन कहा जा रहा है। उसके बाद आपको बताया जा रहा है कि आपको ओपन कैसे करना है। एक्चुअली होता ये है, आप डाउनलोड कर लेंगे, जैसे नीचे स्क्रॉल डाउन करती हूँ तो ये देखिए यहाँ पे है click here to download e certificate. आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका डाउनलोड हो जाएगा, बट आपको ओपन करने के लिए एक पासवर्ड उस पर एंटर करना होगा। बेसिकली पासवर्ड प्रोटेक्टेड होता है। तो पासवर्ड क्या है उसका एग्जाम्पल यहाँ पे मेंशन है कि सपोज़ आपका ये नाम है, ठीक है, राधिका, और डेट ऑफ बर्थ आपकी ये है, तो आपका पासवर्ड ये होगा, ठीक है। मतलब ये हुआ कि आपके जो भी नाम है उसके जो भी फर्स्ट फोर लेटर्स हैं, अगर वो लेटर्स हैं जैसे यहाँ पे है तो ठीक है लेटर्स हो, या अगर जैसे यहाँ पे है ना एस डॉट के डॉट, तो इस तो जो फर्स्ट फोर लेटर्स होंगे वो हो जाएंगे एस डॉट के डॉट, ठीक है। सिमिलरली जैसे यहाँ पे, और सभी जो है ना वो कैपिटल लेटर्स होंगे, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो आपका जो भी नाम हो आपके उसके फर्स्ट फोर लेटर्स आपको कैपिटल में लिखने हैं। देन उसके बाद जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है, ठीक है, अगर जनवरी है तो ज़ीरो वन होगा, मतलब प्रॉपरली जैसे होता है दो दो डिजिट के आपके जो डेट है और मंथ होंगे, उसके बाद फोर डिजिट्स के आपके जो ईयर है वो। तो ये आपका पासवर्ड है, आपको पासवर्ड प्रोटेक्टेड होता है वो डॉक्यूमेंट, तो आपको पासवर्ड एंटर करना होगा तभी आप उस डॉक्यूमेंट को अपने CERTIFICATE को ओपन कर सकते हैं। तो यस, यही थी आज की इन्फॉर्मेशन। बहुत ऑब्वियसली अच्छी बात है, आपका जो ई CERTIFICATE है वो इतनी जल्दी आ चुका है। आप उसे डाउनलोड करके प्रिंट कर सकते हैं या आप जैसे चाहे यूज़ कर सकते हैं। करेक्ट, आपको पता ही होगा फिजिकल फॉर्म में कोई भी CERTIFICATE नहीं आता है, तो CERTIFICATE आपको ऐसे ही मिलेगा, ठीक है। तो यही थी इन्फॉर्मेशन, वीडियो हेल्पफुल रहा या इन्फॉर्मेशन आपको इतनी जल्दी मिली तो आप लाइक कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कर सकते हैं अगर आपको पसंद आया, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो that is it for today. आपको डाउनलोड करना है तो बस आपको और नीचे जाके इस वाले टैब पे क्लिक करना है, आपकी जो भी फाइल है, CERTIFICATE है, ई CERTIFICATE, वो डाउनलोड हो जाएगा। So that is it for today, thank you so much.